चलिए बहुत बहुत स्वागत है एक बार मेरे जितने भी इंडियन आर्मी के लाल हैं। तो फाइनली आपका बेटा Schedule जारी हो चुका है। हमारे देश के जितने भी जेडआरओज हैं, सारे जेडआरओज का Schedule आ गया है और साथ ही साथ हमारे सारे एआरओज का भी Schedule आ चुका है। बहुत बहुत कंग्रेचुलेशन। अब तक आपने देख भी लिया होगा, नहीं देखा है तो फटाफट इस चीज़ को देखना शुरू करें। लिंक हम डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दोनों में मेंशन करेंगे, जिससे आप बाकायदे जाके इसको देख लें। और मैजिकल सी क्लासेस की वेबसाइट पे भी नोटिफिकेशन सेक्शन में जाएंगे, वहाँ भी हम लिंक दे देंगे बेटा, जिससे आप तेज़ी के साथ यहाँ पहुँच सकें और सारी चीज़ों को प्रॉपरली अपडेट कर सकें। तो चलिए सबसे पहले मेरे सामने लखनऊ है, क्योंकि Schedule काफ़ी लंबा है, काफ़ी टेंटेटिव है। इस दौरान कई बच्चों के सवाल भी आ रहे हैं कि सर अगली वैकेंसी के विषय में भी अपडेट दे दीजिए बेटा। बस अपडेट फास्टेस्ट आ रही है और बिल्कुल तैयार हो जाइए, जुलाई में कुछ बड़ी खुशखबरी आपके सामने आने वाली है बच्चा। बट एग्जैक्टली जो बच्चे अभी बिल्कुल इन जेडआरओस और एआरओस में जो सिलेक्टेड हैं, उनको मैं ये कहना चाहूँगा कि बेटा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइम है, तैयारी में ज़रूर लग जाइए। फिजिकल मेडिकल दोनों ही महत्वपूर्ण है, कहीं कसर मत करिएगा। मैंने एक स्पेशल वीडियो भी बना दिया है डॉक्यूमेंटेशन और फिजिकल को लेकर के, इसी चैनल पर जरूर देखिए उसको। बहुत क्लैरिटी से काम करना है बेटा, किसी भी पॉइंट पे अब कमी नहीं होनी चाहिए बेटा, हर चीज़ बढ़िया होना चाहिए, ठीक है। तो आज चलो Schedule डिस्कस कर लेते हैं। Schedule काफ़ी लंबा है, Schedule ये अप टू ट्वेंटी नाइन फैब तक गया है, अलग अलग ए आर ओज़ में, अलग अलग जेड आर ओज़ में अलग अलग डेट्स हैं। तो चलिए सबसे पहले आज मोटा मोटा डेट को समझते हैं कि क्या साइकिल, क्या सिस्टम किस तरह रहेगा। तो सबसे पहले अपने सामने लखनऊ है बच्चा। लखनऊ को लेकर डिस्कस करें तो जो है सबसे पहले रानीखेत का दे रखा है इन्होंने Schedule, जिसमें जो है अल्मोड़ा हो गया, रानीखेत बीस से उनतीस जून रखा हुआ है Schedule, जिसमें इन्होंने जिला जो कवर किया हुआ है अल्मोड़ा है, बागेश्वर है, नैनीताल है, उधम सिंह नगर है। क्योंकि जैसे आपको पता ही है कि लखनऊ जो है जोन में ही पूरा का पूरा आपका जो है उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश दोनों कवर हो रहा है। फिर जो है एक सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ जो है कि जो हमारा नर्सिंग असिस्टेंट और नर्सिंग असिस्टेंट वेटनरी है और जो हमारे सिपाही फार्मा है, इनको बड़ी जल्दी मौका यहाँ दे दिया गया। अल्मोड़ा ही इनका सेंटर बनाया गया है, चाहे वो उत्तर प्रदेश से आप हों या उत्तराखंड से हों, यही आपका आ, सेंटर होगा एक जुलाई से लेकर सात जुलाई। और दूसरा Schedule मिला है नौ जुलाई से लेकर के ग्यारह जुलाई, सिपाही फार्मा के लिए नौ से ग्यारह जुलाई है। और एन नर्सिंग असिस्टेंट और नर्सिंग असिस्टेंट वेटनरी के लिए जो है वो एक से सात, इसमें ऑल डिस्ट्रिक्ट जो है कवर होंगे। That mean Uttar Pradesh और उत्तराखंड के जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं सब कवर हो जाएंगे। फिर कमसा है बरेली का, मेरठ का, फिर लैंसडाउन का, सारे के सारे। इसमें बच्चियां भी हमारी बड़ी चिंतित हैं कि उनका कब Schedule आ रहा है उत्तर प्रदेश में। तो आपका लखनऊ हेडक्वार्टर पे ही बेटा पाँच नवंबर से लेकर आठ नवंबर, आप स्पेशली नोट कर लें, पाँच से आठ नवंबर है। ऑल डिस्ट्रिक्ट आप जोन डब्ल्यू एम पी, मतलब यूपी और उत्तराखंड की जितनी मेरी बच्चियां हैं उत्तर प्रदेश राज्य की और उत्तराखंड राज्य की, उनका जो Schedule है पाँच नवंबर से लेकर आठ नवंबर तक है बेटा। और आपका जो रैली सेंटर रहेगा वेन्यू, वो लखनऊ लोकेशन आपकी होगी, ठीक है बच्चा। इसके अलावा कुछ बच्चे ये भी पूछे, बाकी तो चलो जीडी का हुआ, टेक्निकल का हुआ, क्लर्क का हुआ, ट्रेड्समैन हुआ, उनका तो एक साथ चलता रहेगा। इनके अलावा जो बार बार प्रश्न होता है नर्सिंग असिस्टेंट और नर्सिंग असिस्टेंट वेटरनरी कैटेगरी में और सिपाही फार्मा डब्ल्यू एम पी और साथ ही साथ R T J C Os and हवलदार सर्वेयर ऑटोमेटेड कार्टोग्राफर, इनका भी बता देता हूँ। वाराणसी बनाया गया है आपका होस्ट ए आर ओ, लेकिन वेन्यू गोरखपुर रखे हैं।
चौदह से सोलह जनवरी Schedule है बच्चा 2024 में। ऑल डिस्ट्रिक्ट आप जोन आर टी हवलदार सर्वे ऑटो, मतलब जितने भी यूपी और उत्तराखंड के हमारे candidates हैं वो इस डेट पे आएंगे। बाकी सबका क्रमशः डेट दिया हुआ है। डेट उत्तर प्रदेश में जो गई है लास्ट कानपुर की, वो बारह फरवरी तक देखने को मिल रही है। आइए इसी तरह आगे बढ़ते हैं और और Schedule जानने की कोशिश करते हैं कि कब कब किसका Schedule है। ये तो रहा उत्तर प्रदेश का, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मोटा मोटा क्लियर हो गया होगा किसका कब Schedule है। डेट्स यही हैं जिन पे अब आपको फॉलो करके बेटा डेट्स को प्रॉपर तरीके से फॉलो करके चलना है। फिर इसी क्रम में हम अगले जोन की बात करते हैं जो कि दानापुर जोन है, मतलब बिहार और झारखंड का अब हम बात करेंगे बच्चा। यहाँ पर बिहार का जो Schedule मिला है मुजफ्फरपुर सोलह से अट्ठाईस जो है जून का Schedule पहला मिला हुआ है। एट डिस्ट्रिक्ट इसमें कवर किए गए हैं बिहार के। सीतामढ़ी है, मधुबनी है, समस्तीपुर है, दरभंगा है, वेस्ट चंपारण है, ईस्ट चंपारण है, सीहोर और मुजफ्फरपुर है। रांची में भी Schedule रखा गया तीस जून से लेके चौदह जुलाई तक। इसमें रांची के सारे ही डिस्ट्रिक्ट कवर कर लिए, मतलब चौबीस के चौबीस डिस्ट्रिक्ट रांची के कवर हो गए इसमें। अब जितनी बिहार की हमारी बिटियां हैं वो सब जानना चाहेंगे तो दानापुर हेडक्वार्टर ही बेटा आपका रहेगा, लेकिन तेईस से लेके चौबीस नवंबर, तेईस और चौबीस नवंबर जितने भी डब्ल्यू एम पी की बच्चियाँ हैं। दानापुर ही रहेगा जो हमारे आर टी जे सी और surveyor automatic cartographer category में, इनका भी पच्चीस नवंबर का Schedule मिला है। बाकी तो क्रमशः सब डेट पे चल ही रहा है। कटिहार में ही Schedule किया गया है नर्सिंग असिस्टेंट और नर्सिंग असिस्टेंट वेटरनरी और सिपाही फार्मा को उनतीस से लेकर के दो फरवरी तक, उनतीस जनवरी से लेकर के जो है दो फरवरी तक कटिहार में ये Schedule इनका रखा गया है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। तो ये नया Schedule है जो दानापुर बिहार को लेके देख रहे हैं। ऐसे ही सारे शेड्यूल्स बच्चे आए हुए हैं हर जो है जोन के, जैसे दानापुर जोन देख लिया हम लोगों ने, उत्तर प्रदेश उत्तराखंड देख लिया, बिहार झारखंड देख लिया। इसी तरीके हर जोन को क्रमशः आप देखते चले जाएंगे। जैसे अम्बाला वाले में है तो इसमें भी वही पूरा Schedule है। जैसे इसमें भी देखेंगे आप तो पूरा सोलह जून से शुरू कर दे रहे हैं अलग अलग सेगमेंट में। लेकिन अगर हम नर्सिंग असिस्टेंट और नर्सिंग वेटरनरी सिपाही फार्मा की बात कर रहे हैं बच्चा, तो सत्रह से लेकर तीस जुलाई तक का Schedule मिला है रोहतक, राजीव गांधी स्टेडियम रोहतक में। वहीं आरटीजेसी हवलदार सर्वेयर ऑटोमेटिक कार्टोग्राफर, इनका भी सत्रह से लेकर तीस जुलाई ही रखा गया है Rajiv Gandhi stadium. Same schedule same चीज़, वहीं पर इन दोनों को बुला के एक साथ जो है निपटाने की पूरी कोशिश चल रही है, जो प्रोसेस का हिस्सा आप यहाँ बना हुआ देख पा रहे हैं। तो इसी तरीके जो है हर जो है जोन का अलग अलग है, चेन्नई का अपना अलग है, जो है दानापुर का अलग बता ही दिया, जबलपुर पूरा एमपी वाला जितना हमारा बच्चा है उसका भी क्लियर कट है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। सबका Schedule तो बाईस जो है इनका शुरू हो रहा है जुलाई से, बाईस से लेकर के छब्बीस जुलाई जबलपुर Schedule आया हुआ है। लंबा हमको लगता टाइम इधर दिया गया है। और इसमें जो है एन एन ए जो सिपाही फर्मा है नर्सिंग वाले, उनका नौ से लेकर दस सितंबर तक। और जितने भी हमारे एमपी जोन की बच्चियां हैं उनको मैं कहना चाहूँगा कि बेटा आपका बारह फरवरी दो हज़ार चौबीस में Schedule लगाया गया है, जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं इस जोन में सारे के सारे कवर कर लिए गए हैं। तो ये रहा Schedule जो अब आपके सामने लगातार है, आप लोग इसको देख भी रहे होंगे। इसका प्रॉपर पीडीएफ भी हम अपलोड करवा देंगे आपको, टेलीग्राम जो लिंक है MKC का उसको, और उस पर क्लिक करके आप जा सकते हैं चीज़ों को प्रॉपर। ये जयपुर का है, राजस्थान वालों का, इनका भी पंद्रह जून से शुरू हो गया है तेईस जून तक, अलग अलग Schedule है। अच्छा, जितनी बच्चियाँ हैं हमारे राजस्थान की, जयपुर में Schedule मिला है तेरह से सत्रह जनवरी दो हज़ार चौबीस, बड़ा समय मिल रहा है, आराम से मेहनत करिए। जो जून वाले हैं थोड़ा इन्हीं को एक्टिव होना पड़ेगा, बाकी के लिए तो समय है, प्रॉपर मेहनत करें। जालंधर का Schedule ये हो गया पूरा का पूरा।
इसी तरीके हर एआरओ, कोलकाता का Schedule ये हो गया, लखनऊ हमने आपको बता ही दिया, पुणे का पूरा Schedule हो गया, इनका भी 10 जून से लेकर 17, सबसे पहले नागपुर मतलब पुणे जोन ही शुरू हो रहा है 10 से लेकर 17 जून तक, ठीक बच्चा। और जितनी भी हमारी जो है महाराष्ट्र कोल्हापुर कैटेगरी में बच्चियाँ आ रही हैं, जिनका पुणे हेडक्वार्टर सेंटर रहेगा, 20 से नवंबर से लेकर 2 दिसंबर तक बच्चियों का है। जितने भी इस जोन में डिस्ट्रिक्ट आते हैं पुणे जोन में, वो सारे कवर किए जाएंगे। फिर ये आपका नॉर्थ ईस्ट हो गया, शिलोंग वाला पार्ट पूरा का पूरा, ये भी 6 जुलाई से शुरू हो रहे हैं फाइनली पूरा का पूरा। दिल्ली कैंट की बात कर लें तो राजीव गांधी स्टेडियम जो कि बवाना दिल्ली में है, आईआरओ राजीव गांधी, इसमें भी जो है ऑल डिस्ट्रिक्ट आप दिल्ली ले लिया जाता है। दूसरा 20 से 30 जुलाई में दिल्ली एनसीआर, गुड़गांव, फरीदाबाद, मेरठ, पलवल और हरियाणा भी इसके अंदर कवर कर लिया जा रहा है, जो कि आईआरओ सेंटर हमारा है, ठीक है। तो ये इस तरह से जो है सारे सेंटर्स आप देख पा रहे हैं। बाकी जीआरडी घूम का भी 21 से 25 नवंबर ले गए हैं बढ़ा करके इसमें, ठीक है ना। तो ये है पूरा का पूरा Schedule जो आपके सामने डिस्कस करना था। फाइनली यही बताना है बच्चा कि Schedule अब आप देख सकते हो, इतने सक्षम हो कि कौन सा आपका जोन है आपको पता है, उसके अंतर्गत कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, कहाँ आपका वेन्यू है, कौन सा एरो सेंटर आपका है, you know, अपना डिस्ट्रिक्ट मैच कर लीजिए, डेट देख लीजिए। तैयारी लंबी है, तैयारी तो करनी पड़ेगी, इसका कोई रास्ता नहीं है। और इतना समय मिलने का मतलब ये है कि प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड होगी, क्योंकि थोड़ा भी ब्रेक हुआ, कहीं कोई दिक्कत हुई तो समस्या आ जाएगी। इस दौरान यही सुझाव दूंगा कि फिजिकल और मेडिकल ज़रूर आप करा लीजिएगा, और MKC के साथ जुड़ के बिल्कुल कर सकते हैं। Nine six nine six double three double zero double three पे कॉल कर लीजिएगा बच्चा। एक बार बहुत बहुत शुभकामनाएं, Schedule आ चुका है, आप घबराइएगा मत। 10-15 दिन पहले पहले आपका जो है एडमिट कार्ड भी आपको इश्यू हो जाएगा, लॉगिन करके भी ले सकते हैं, मेल भी आ जाएगा, मैसेज भी अपडेट हो जाएगी। तो अब घबराना नहीं, जो भी फर्दर अपडेट होगी मैं बेटा आपको लगातार देता रहूँगा। मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। और आइए जितने भी जून वाले बच्चे हैं, जुलाई वाले बच्चे हैं और अगस्त वाले बच्चे हैं, उनको बैठ के इंतजार करने की ज़रूरत नहीं है। फटाफट बैग पैक करिए और MKC का हिस्सा बनिए रियल फिजिकल और रियल मेडिकल की तैयारी के लिए। बाकी तो देश में बहुत ऑप्शंस हैं, बट बेस्ट आपको ऑप्शन यहीं पे मिलेगा। और रिटन जुलाई से Schedule जैसे मैंने बता दिया है कि नई घोषणा आपके सामने होने वाली है, तो get ready for the written preparation too. इस बार जिस तरीके से बेटा आप लोगों ने MKC का नाम किया है पूरे भारत में, इस बार फिर से एक बार आपको वो नाम करना है, इसके लिए अभी से आपको तैयारी में सही ढंग से लगना होगा। तो एक बार बहुत बहुत शुभकामनाएं, विश you good luck, जय हिंद, जय भारत। कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करें। Thank you so much, जय हिंद।